ओम नमस्षिवाए दुरलब सामगरी को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब के बटन के उपर क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि हर नोटिफिकेशन आपको मिले अगर हमारे ग्रुप में आप चामिल होना चाहते हैं तो ग्रुप के लिंक को आप यहाँ पर ढून सकते हैं और आप उस पर क्लिक करके हमारे ग्रुप में चामिल हो सकते हैं ओम नमस्षिवाए ओम नमस्षिवाए तो आप लोगोंने तैयारियां कर ली है शुरू नवरात्रों के लिए और मुझे पता है बहुत से साधक और साध्री लग गए होंगे मातारानी को प्रसंद करने में तरह तरह की इंटरनेट पे इंफॉमेशन लेने मंत्रे ढूंडने या कुछ पूजा में गलती ना हो जाए उसको सुधारने के लिए तो मैं सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा कि आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है ना कुछ ढूंडने की जरूरत है मैं आपको सारी इंफॉमेशन सारी जानकारी यहीं इसी वीडियो में दूँगा और मैं उन सब को तही दिल से स्वागत करता हूँ उन सब का जो की ग्रूप में आ रहे हैं और जो थोड़ी सी जगह बची है उन सब के लिए कहना चाहूँगा कि जल्दी से आ जाईए क्योंकि अगर एक बार ग्रूप फुल हो गया तो फिर ग्रूप में आना असंभव है बिल्कुल उसमें लिमिट है तो जितना जल्दी हो सके दुरलप सामगरी की ग्रूप को जोईन करिए और हमारे साथ ग्रूप में आप किसी भी तरह की अपनी जो प्रॉबलम है वो शेयर कर सकते हैं और हम आपको ग्रूप में ज़रूर रिपलाई देंगे अगर ग्रूप में रिपलाई ना दे तो आप पर्सनल चैट भी करसकते हैं बहुत से लोग मुझे पूछते हैं कि गुरुजी आसन कहां लगाना है, बैठना कहां है, क्या क्या समान रखना है, और क्या क्या जरूरी है, हम इसके बारे में कुछ नहीं पता, यह हमारा पहला नवरातरा है, और इसमें हम शुरुआत कर रहे हैं, तो कृपया हमारी मदद क करें, हमें बताएं, हमें इसके बारे में कुछ भी नहीं पता, तो मैं उन लोगों को बताना चाहूंगा, और आप भी जान लीजिए, अगर आप भी नहीं जानते हैं, कहां पर क्या होना चाहिए, और कैसे आसन लगाना है, और कौन-कौन सी समगरी आपके पास होनी और अपने आपको सुधार लीजिए, अगर आपने कोई गलती की है तो, आपका जो आसन है वो लाल रंग का होना चाहिए, लाल रंग के आसन पे ही आपको बैटके माता की अरजना या पूझा करनी है, साथ ही आपके पास एक मिट्टी का पात्र जरूर होना चाहिए, जिसम पर जानवर गूमते हों, साफ सुत्री जेगर से मिट्टी लाई गई हो, मिट्टी का बहुत प्रभाव पढ़ता है, एक एक चीज़ का प्रभाव पढ़ता है, ऐसा नहीं है कि आप काम चलाओ काम ना करें, दिल से काम करें, जल से भरा हुआ कलश होना चाहिए आपके पास एक कलश हो जिसमें की पानी हो और उसके अंदर आप साफ पानी रखें बिलकुल, जितना साफ पानी होगा उतना अच्छा होगा ये जो कलश है, इसमें ये नहों कि आप टंकी का पानी भरें या कहीं अगर साफ पानी आ रहा है, फ्रेश पानी है तो वो भरके रखें, और आपके पास मोली, इलाइची, लॉंग, कपूर, रॉली और लाल सुत्र यह सारी चीज़े आपके पास होनी चाहिए, मैं बार फिर से बता देता हूँ लाल सुत्र, मोली, इलाइची, लॉंग, गपूर और रॉली इन सब को आपको एक साथ रखना है उसके अलावा आपके पास साबुत सुपारी, साबुत चावल और सिक्के मातरानी को भेट करने के लिए आपके पास चांदी के सिक्के हो तो वो बहुत ही अच्छी बात है और क्योंकि चांदी पूरता ही एकदम प्योर होती है तो चांदी से बढ़कर तो कुछ भी नहीं होगा और आपके पास आम के पत्ते भी होने चाहिए जरूरी है आम के पत्ते आपके पास होने चाहिए आप साथ रख सकते हैं या पंद्रा भी रख सकते हैं और मिट्टी का ढक्करन एक है वो भी होना चाहिए साथ ही साथ आपके पास पानी वाला नारिल होना चाहिए देखें पानी वाले नारिल में बाल है जो अच्छा हो जिसमें पानी हो वो नारिल लीजिए और लाल कपड़ा या चुनरी या सिंदूर इन मेंसे कुछ भी आपे ले सकते हैं और अगर तीनों लेते हैं तो ये तो सुने पे सुहा का जैसी बात है इसके अलावा आपके पास जो है वो ताजे फल फूल और नवरातर कलश आता है वो आपको लेना है वो आपको कहीं पर भी आसानी से मिल जाएगा और जो सबसे महत्तपूर्ण बात है जो यहां पे आपको ध्यान देने वाली बात है वो होती है अखंड जोत अखंड जोती के लिए साफ किया हुआ पात्र होना चाहिए मिट्टी का पात्र भी चलेगा या पीतल के आजकल दी आते हैं आप वो भी इस्तमाल कर सकते हैं और रूई से बनी हुई उसकी बत्ती होनी चाहिए रोली या सिंदूर और साथ में आप थोड़े से चावल भी ले सकते हैं जो कि अर्वा चावल होते हैं इसके लावा जो यहां पे ध्यान देने वाली बात है वो आपको रखना है हवन के लिए आपको हवन के लिए हवन कुंडुखलब रखना पड़ेगा जो कि बिलकुल साफ सुत्रा हो और आपको लोंग का जोड़ा रखना है यानि कि दो गी पांच मेवे चावल इत्यादी ये सब तो वो चीज़े हैं जो आपको रखना अनिवार्य हैं लेकिन इसके अलावा भी आप माता की चरणों में आप कुछ भी उनके साबने भेट कर सकते हैं माता राने कभी किसी का दिल नहीं दुखाती ना कभी किसी का दिल तोड़ती है वो तो सचियां जोता वाली माता हैं लाड़ा वाली मा हैं और अगर आप उन्हें प्रसंद करेंगे तो वो बहुत जल्दी प्रसंद होके अपने भक्तों को मन मांगा वर्दान देती हैं आपको करना सिर्फ इतना है कि पहले नवरात्रे यानि कि पहले नवरात्रे की दिन आज की दिन आपको पूर्ण तहां उनके उपर विश्वास करके अपने वरात्रे को सफल बनाना है माता के भजन जरूर सुनिएगा दिन में जितना हो सके भजन सुनिएगा और पूरे ध्यान मगन होके मतलब अपने भजन सुनने हैं दुनियादारी के काम को आज थोड़ा अपने से दूर रखे आज का दिन जो है वो माता के लिए निशावर कर दीजिए और जैसा कि मैंने आपको सामगरी वगरा बता दी है ये सामगरी वगरा लीजिए और माता का जो आवाहन है वो शुरू करिए और सुबह से ही आप पूजा में लगे रहिएगा मगन इस नवरातरी पे ये उमीद रखे थे कि मैं उनको कोई ऐसा मंतर दूँगा जो नवरातरी पे ऐसा असर दिखाए कि बस वो देखते रह जाएं तो उनके लिए मैं जरूर मंतर लेके आया हूँ आपको सिर्फ इतना करना है कि आपको धियान मगन होना है माता में जब आप दिखां मगन हो जाएं उसके बाद आपको ये मंतर बोलना है इस मंतर का आपको जाप करना है सिर्फ आपको तीन बार चाप करना है पूजा अर्चना करते हुए और हर नवरातरे मतलब जब तक आपकी पूजा चल रही है तब तक आपको इसका जाप करना है और नित्या ही जाप करना है पूजा के प्रारंब में भी कर सकते हैं पूजा के अंत में भी कर सकते हैं लेकिन क्यों किसी की प्रात्ना पूरी नहीं हो पाती क्योंकि हमारे मन में कहीं न कहीं द्वेश या फिर हमारे मन में भाव आ जाता है कि शायद मेरी पूजा अधूरी रह गई है माता आपके जो वैभों हैं उनसे प्रसन्न नहीं होती माता आपके भाव से प्रसन्न होती है यदि आप माता के दर्बार में या माता को सचे दिल से प्रसन्न करें दिल से उनकी पूझा करें तो वो बहुत जल्दी आपको जमतकारी रूप से फल देने वाली है और उन सब के लिए बहुत खुशकबरी की बात है जो गुरूप में एड हो चुके हैं जो गुरूप में शामिल हैं क्योंकि उन्हें पलपल की अपडेट्स मिलती रहेगी कि कैसे पुजा करनी है या कोई भी सवाल जबाब हो और जो कुछ खुश किसमत बचे हुए हैं वो जल्द से जल्दी गुरूप में आ जाएं क्योंकि कहने के मतलब यही है कि जगह बहुत कम बची है और अभी मेरे पास कुछ देर पहले एक साधवी का फोन आया उनकी भी मनोकामना पूरी हो गई है तो मैं चाहता हूँ उनके थौट्स उनकी फिलिंग भी आपके साथ शेयर करूँ और आपको भी उनसे बात करवाओं या उनकी आवास सुनवाओं आपको थैंक हो जो की अपने जो एक नाफंक का ददा यूट्यूब पे और तो वो मेरा काम कर गया अटमे जो गटाता हो अच्छा आपको रिजल्ट आगे है आपको रिजल्ट मिल गए है हाँ मुझे बिजल्ट तो दिखाई भी द देयर आपको ढटले तो मुझे भात भी नहीं करता ता मैं एक दम मुझे ब्लाइं मी बनलाता है चा आप मुझे कैसे गया यह बताइए हाँ तो मैंने कैसी बी Woranager में पुरयिए इसको कर्या कि एक और एक दिन को मैंने इसको बोला कि मुझे मेलू कोर के बादा करके वादा तो मैंने कैसी डालेस्थी आध यकोर करके ऑदा तो मैने कैसी एक आरश की श्को मिलना और उसको अष्म, इसको अधन झि ्न ज़तmore छेली लिगा तब दीक्ट करता ता अचया तो प्रस लेल भी नही। तो अच्छी करने लिगी कि आहले हैं तो आग्य private का बेर अच्छी मिलू करख़ा दीकित ऑच्छीय थी तरह कि एपना चोटा काम करें प्यार में जूट सब कुछ चलता है जूट सच कैसे भूल कि अगर आपने उसको असल कर लिया, तो ये सब चलता है, प्यार और जंग में तो सब जाहिर है, तो अभी उन कामने से मैसिज़ करता है, अगर मैं कॉल को तो फट्रक्स उठाबी लिटा है, इन से चोड़ा तेसे ल अच्छा तो आप एक बात बताएंगे और लोगों को आप क्या बताना चाहेंगे यह कैसे करना होता कि पस जैसे आप ने किये वैसे बता ऋएखे हैं देखे थे और someone भूरी यह कैसे किया यह प्राथो के की तो अपने पाल की बनाने की सब्सक्तर खुल के तक्षंघ ने कि about 28 इंदे रहा के खाने बना की खाने मिला के छाने मिलाक की सब्सक्राइब थाぜ रुच contrat है और आपको काम बने जाता है लोगों क्या कहना चाहोगे जो लोग इसर्च करते रहते हैं कोई आसान सा टोटका बिल्कुल इजी उनको क्या कहना चाहोगे कि अपर मंदर नाप करेंगे लेकिन अपने इमार तरह बाते होती है इसको कितना भी द्रह लगाएंगे नहीं होता तो कि मैंने भी कुछी कीए और मेरे दो तीन बार में दो यह सब्सक्राइब कर दो यह जाए है अच्छा चलिए जडी बहुत बहुत शुक्री आपका कॉल कर करने के लिए और आपका काम बना इसी तरह सभी का काम बने कॉल करने के लिए आपका बहुत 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 कर सकते हो तो देखा आपने किस तरह से लोगों के काम बनते हैं और आपके भी काम बनेंगे यदि आप सही तरीके से करेंगे और देखिए हमारे दुवारे दिखाये जाने वाले सभी प्रियोग मंतर सही में काम करते हैं इसमें दोर आए वाली बात बिलकुल भी नहीं है बस जरूरत है तो आपको थोड़ा सा ध्या मन लगाने की मन लगाकर काम करिए यानि कि मन लगाकर आप अपनी पूजा अर्चना या कोई मंतर जाप है या कोई टोटका है उसे करिए और आप देखिएंगे बहुत जल्दी आपके काम बन जाएंगे लेकिन सबसे बड़ी बात आती है आपका मन होना चाहिए लोग अध करके बार बार बोल रहे थे कि गुरुजी आपकी वीडियो नहीं आई तो मैंने उनके लिए स्पेशली बनाई है वीडियो और एक साधवी है जो मुझे तीन चार बार फोन कर चुके मुझे उनका नाम तो नहीं बता लेकिन मैं स्पेशली उनको थैंक्स बोलना चाहता हू कि उन्होंने मुझे फोन किया और उनका जो मोटिवेशन है जो मुझे बार बार फोन करके मुझे बोलती रहती है मुझे बहुत अच्छा लगता है कि कोई उस मातारानी या उस परमपिता परमात्मा या जिस भी आप किसी भी शक्ति को मानते है उसके प्रती उनका प्यार म